हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? फर्स्ट क्लास होंगे। Twin Flame Journey में हैं आप? श्योर, पक्का, हंड्रेड एंड वन परसेंट नहीं, वन हंड्रेड परसेंट नहीं? तो चलिए फिर आज देख लेते हैं कि what are the stages of twin flame journey. क्या आप Twin Flame Journey में हैं? क्या यही मिरर सोल है? क्या, क्या सोल कनेक्शन है? या क्या है आप? Other half of your soul जो है वो ट्विन फ्लेम है। क्या एग्जैक्टली आप जानते हैं Twin Flame Journey क्या है? तो इसके बारे में चलिए देखते हैं क्या क्या स्टेजेस हैं। स्टेजेस हैं इसकी एट, ठीक है। Twin Flame Journey के स्टेजेस हैं एट। नंबर वन, इंट्यूटिवली आप जानते हैं कि आपका पार्टनर क्या कर रहा है। अगर आपको ऐसा फील होता है, अगर आपका कोई बॉयफ्रेंड है या आपके फ्रेंड हैं या आपके हस्बैंड हैं, spouse हैं, या कोई और, आप दोनों मैरिड हैं और किसी और को आप ऐसा देखते हैं कि आप उसकी फीलिंग जानते हैं, तो इंट्यूटिवली जानते हैं, अंदर से जानते हैं, दिल से जान रहे हैं, फील करते हैं उसको, वो क्या कर रहे हैं वो भी आप जान पाते हैं अपने आप ही, अंदर से ही आपको पता होता है इस टाइम वो क्या कर रहे होंगे, वो क्या सोच रहे होंगे, उनकी क्या थिंकिंग है। अगर आपको ये फील हो रहा है अंदर से, इट मीन्स आप Twin Flame Journey में हैं। नंबर वन साइन टिक होता है तो टिक करते जाइए। अगर एट के एट साइन मिल गए देन आप ये श्योर हो जाइए कि आप Twin Flame Journey में हैं, ठीक है। नंबर टू, आप दोनों एक से इंटरेस्ट शेयर करते हैं। इंटरेस्ट आपके जो भी हों, सिंगिंग है, राइटिंग है, बुक रीडिंग है, जर्नल लिखना है, ट्रैवलिंग करना है, कुकिंग है, तो आप दोनों के ही इंटरेस्ट सेम ही होंगे, ऑलमोस्ट सेम होंगे। जैसे आपके कोई टोटल सिक्स इंटरेस्ट हैं तो आपके ट्विन फ्लेम के भी सिक्स इंटरेस्ट हैं, तो ऑलमोस्ट मिलते होंगे, फोर फाइव तो ज़रूर मिलते होंगे। तो आप देखिए आप दोनों का क्या ऐसा इंटरेस्ट है। और ऐसा भी होता है Twin Flame Journey में कि दोनों का एक हाईएस्ट इंटरेस्ट होता है, दोनों का दिल एक ही काम को करने में बहुत मज़ा आता है। वो ऐसा क्या है? अगर आपको ऐसा लगता है आपके ट्विन फ्लेम में ऐसा कुछ है तो फिर आप Twin Flame Journey में हैं। आपके पार्टनर में कुछ ऐसा है तो आप Twin Flame Journey में हैं। नंबर थ्री, कौन सी स्टेज है? सम टाइम आपके इमोशंस एंड थॉट्स वो समझ लेते हैं।
आपके इमोशंस और थॉट्स आप दोनों एक दूसरे के समझ लेते हैं। आप बोल कुछ और रहे हैं, लेकिन आपके इमोशंस, आपके एक्सप्रेशंस उनको समझ में आ जाते हैं। तो इसका मतलब आपके ये कि आप ये Twin Flame Journey में हैं। Number four, strong physical pull feel करेंगे आप। आपको बार बार लगेगा कि कोई मुझे खींच रहा है, मुझे उसके पास जाना है, वो कौन है आपको नहीं पता चल रहा, लेकिन फिर भी अगर आप जान चुके हैं ऑलमोस्ट, चाहे whatever in a romantic और प्लेटोनिक सेटिंग, जो भी प्लेटोनिक सेटिंग है आपकी, जो भी मतलब आप फिज़िकली भी रह रहे हैं, रोमांटिकली भी रह रहे हैं या सेपरेशन में हैं, लेकिन फिर भी आप एक खिंचाव फील करते हैं उस, उसके प्रति, अपने TF के प्रति या अपने पार्टनर के प्रति एक खिंचाव सा बना रहता है। तब भी आप कहते हैं, सोच रहे होते हैं वो क्या सोच रहा है, वो क्या खा रहा है, वो क्या, क्या कर रहा है, इस तरह से आप सोच रहे हैं, तो आप Twin Flame Journey में हैं। Number five, having the same dreams at night. जब आप सुबह उठें, कॉल करें या आप साथ में रहते हैं, तो आप जब आप कहेंगे सुनो मैंने आज ये सपना देखा, तो वो भी कहेंगे आज ये सपना देखा, मेरा टॉपिक ये था सपने का, वो कहेंगे मेरा भी यही टॉपिक था। तो फ्रीक्वेंसी दोनों की सेम होती है, इवन टॉपिक भी सेम होगा ना, तो उसके अंदर के इमोशंस जैसे नेगेटिव है तो नेगेटिव ही देख रहे होंगे दोनों सपने। आप दोनों पॉजिटिव देख रहे हैं तो एक पॉजिटिव देख रहा है तो दूसरा भी पॉजिटिव ही देख रहा होगा, इतनी सिमिलैरिटी होती है। नंबर सिक्स, बिना लाग लपेट के, यानी कि स्ट्रेट फॉरवर्ड आप बात कर लेते हैं। अगर ऐसा है आपके पार्टनर में या आप में, तो आप देखिए कि आप Twin Flame Journey में हैं। आप सीधे स्ट्रेट फॉरवर्डली कह देते हैं भाई तुम्हारे अंदर ये कमी है, तुम ये हो, और आपको ये बोलने में कोई झिझक नहीं होती। ऐसे ही आपका पार्टनर आपको कह देता है, तो फिर आप Twin Flame Journey में हैं। Number seven, Twin Flame Journey में होने के क्या साइन हैं? दोनों की सेम वीकनेसेस एंड स्ट्रेंथ होती है, दोनों का वीकनेस सेम होगा, दोनों की चाइल्डहुड, चाइल्डहुड वुंडिंग होगी, दोनों को कहीं ना कहीं से बिट्रायल मिला होगा, दोनों का कहीं ना कहीं से तकलीफ़ हुई होगी किसी ना किसी सिचुएशन से, फाइनेंशियली, किसी भी तरीके से। और दोनों की स्ट्रेंथ एक ही होगी, जैसे कि किसी भी हाल में हार न मानना, अपने किसी भी एडिक्शन से बाहर निकल पाने की अपने आप के अंदर ताकत होना, अपने ट्विन फ्लेम के लिए, अपने पार्टनर के लिए जी जान से काम कर देना।
उसके लिए कुछ भी कर लेना, उसके लिए किस दुनिया के किसी भी कोने में चले जाना उसके साथ, या उसके लिए लड़ लड़ झगड़ लेना, तलवार निकाल लेना कि उसके खिलाफ कैसे बोल दिया। अगर आप ऐसा करते हैं, कर रहे हैं या आपका पार्टनर कर रहा है, इट मीन्स आप Twin Flame Journey में हैं। Twin Flame Journey की साइंस बता रही हूँ मैं, आ रही है बात समझ में? एग्जैक्टली अगर आपको ये लग रहा है तो फिर आप Twin Flame Journey में हैं, चाहे आप अनमैरिड हैं, चाहे आप मैरिड हैं अलग-अलग, चाहे आप दोनों ट्विन फ्लेम डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन एक ही एनर्जी में, एक ही घर में एज ए हस्बैंड वाइफ रह रहे हैं, तो दोनों के साथ ये दोनों ही बातें हो रही होती हैं, दोनों के साथ ये सारी ही बातें हो रही होती हैं। Number eight, twin flame sign, feeling safe with your twin flame. आपका ट्विन फ्लेम आपको कितना ही इंसल्ट करता हो, कितना ही पुल डाउन करता हो आपको, कितनी लेग पुलिंग करता हो आपकी, फिर भी आपको लगता है कि मुझे तो इसके ही साथ रहना है, इसी के साथ अच्छा लग रहा है, मुझे इसी को सुनना है, मुझे इसी को देखना है, मुझे इसी से बातें करनी है, मुझे और कोई चाहिए ही नहीं। लेकिन आपको ये लगता है कि ये चेंज हो जाए, ये चेंज हो जाए, बस ये गलत बातें क्यों करता है, मुझे गलत क्यों अब्यूज़ क्यों करता है, मुझे हर्ट क्यों करता है या करती है, जो भी है, है ना। तो मतलब कुछ भी हो जाए, कैसी भी स्थिति हो, एक रुपया ना हो उसके पास, फिर भी आपको लगता है मुझे इसी के साथ रहना है, मैं इसी के साथ सेफ हूँ और दुनिया में और मैं कहीं सेफ नहीं हूँ। तो अगर ऐसा लगता है, उसी के साथ आप कंफर्टेबल फील होते हो। ये सारे एट स्टेप्स जो हैं, ये जो एट स्टेप्स नहीं कहना चाहिए, साइंस कहना चाहिए, ये सारे साइंस जो हैं ये Twin Flame Journey के हैं। तो बताइए आपको ये सारे एट टू आठ के आठ साइन जो हैं आप फील करते हैं कि नहीं? अगर करते हैं then you are in twin flame journey and congratulations and be ready to hardship. Hardship के लिए तैयार हो जाइए, बहुत ज़्यादा मेहनत के लिए तैयार हो जाइए। अब आप Twin Flame Journey में हैं, चाहे आप डिवाइन फेमिनाइन हैं, चाहे डिवाइन मैस्कुलाइन है, मेहनत तो आप दोनों को करनी पड़ेगी, जी जान से करनी पड़ेगी, तकलीफ़ होगी, कांटे बिछे हुए हैं इसमें, इस Twin Flame Journey में नंगे पैर चलना है, खून निकलेगा निकलने दीजिए, पसीना बहेगा बहने दीजिए, लथपथ हो रहे हैं होने दीजिए, कोई साथ नहीं दे रहा रहने दीजिए। ईश्वर को देखिए, ऊपर देखिए हमेशा, ईश्वर ज़रूर साथ देते हैं। ठीक है, थैंक यू सो मच मुझे देखने सुनने के लिए। Twin Flame Journey के साइंस आपने देख लिए हैं, तो रहिए मस्त और बिल्कुल रेडी हो जाइए। सर पे कफन बांध के काम करने का टाइम आ चुका है। थैंक यू सो मच मुझे देखने सुनने के लिए। Bye bye.